हेलो एब्रिवन, सिलाई फेशन में आपका सौगत है आज मैं आपको सिखाने वाली हूँ हैंडवर्ग बेबी फ्रॉक पर यह हमारी प्लैन फ्रॉक है इस पर मैं चिकन कारी करूँगी जिससे हमारी फ्रॉक बहुती ब्यूटिफुल लगेगी तो शुरू करते हैं अपना हम आज का वीडियो तो सबसे पहले यह मैंने फ्रॉक का घेर ले रखा है इससे मैंने फ्रेम में अटेच किया है तो यहां पर मैं करूँगी आउटलाइन तो फ्रेम मैंने अटेच किया है उल्टि साइड क्योंकि हमें चिकन कारी करनी है तो पहले मैं इसमें लूँगी आउटलाइन वही इजी मैथ़ड के साथ मैं आपको पताऊंगी मैं इस फ्रॉक में कर रही हूँ शेड़ो वर्क चिकन कारी जो तियार होने के बाद हमारी यह फ्रॉक बहुत ही ब्यूटिफुल लगने वाली है देखिए बहुत ही इजी मैथ़ड है आप यह बर्क कुर्टों पर भी कर सकती है लेकिन यह मैं फ्रॉक पर कर रही हूँ क्योंकि हमारी यह फ्रॉक प्लैन है यह हमारी उल्टी साइड है देखिए सीडी साइड हमारी ऐसी आएने माली है और इजी तरीगे से मैं आपको बता रही हूँ इसी तरह से मुझे फ्रॉक के पूरे घेर पर यह कंप्लीट करना है इसे हम आउटलाइन बोलते हैं हमारी यह आउटलाइन कंप्लीट हो चुकी है अम में बना रही हूँ है छोटी छोटी पूटियां और खॉटलाइन का इसी हूँ यह हमारी पूर्टी कम्प्लीट हो चुकी है पुकी हो चुकी हो चुकी हो चुकी है जब ही हमारी फिरोग कम्प्लीट होगी तो बिल्कुल मार्किट जैसा इसका लुक आएगा और बहुत ही ज़ादा बीटिफुल लगेगी बस यह याद रेखिए का हमें सिर्फ उल्टी साइड इसको करना है अगर आप सीधी साइड करेंगे तो बेकार हो जाएगा बस इस पात का ज़्यादा ध्यान रखना है यह जो हम कर रहे हैं यह उल्टी साइड है यह हमारा फूल कम्प्लीट हो चुका है अज़ हमारा कर यह हम वह हम रखवार् यह झाप्लीट यह हम ज लता है हमारा बसे चाहाँ झांने हैं छो हमारे का बदाना है अब लेंगे हम यहां से सेम प्रोसेस करना है हमें सेम हमारी बूटियां है देखे यह हमारी बूटि कंप्लीट हो गई है जब हम इसको सीधा करेंगे तो इसका लोग कुछ इस तरह आएगा जो बहुत ही प्यारा लगता है हमारी यह नीचे की सारी बूटियां कंप्लीट हो चुकी है अब मैं यहां पर बनाऊंगी आउटलाइन और फिर हम बनाएगे अपना फ्लॉबर तो अब मैं यहां पर आउटलाइन करूंगी हमारी सारी आउटलाइने तयार हो चुकी है अब मुझे बनाना है यह फ्लॉबर कंप्लीट करना है जो हमारा लास्ट फ्लॉबर है इसके बाद हमारी फ्लॉबर बहुत ज़्यादा ट्रैक्टिव लगेगी यह जो हम आउटलाइन कर रहे हैं यह हमें करनी है सीधी साइड और हमारी जो यह पत्तियां है उसको कंप्लीट करेंगे हम उल्टी साइड तो अब भी हम करने हैं सीधी साइड क्योंकि हमें यह आउटलाइन करनी है क्योंकि आउटलाइन हम करने हैं चैन वर्क कर दो झाल यह हमारी आउटलाइन कंप्लीट हो चुकी है अब सैम आउटलाइन मुझे यह भी करनी है हमारी यह दोनों लाइन कंप्लीट हो चुकी है अब मुझे कंप्लीट करने है यह अपनी पत्तिया तो पत्तियों पे करेंगे हम सैम वही जो हमने नीचे अपनी बुड्यों पे किया ह अब पतिया हम करें उल्टी साइट से और हमने अपनी आउटलाइन की थी सीधी साइट से से जड़ाज से और हमने ओने मकी थी सीधी सी थी कोद करो को यहनी से और हमने अपनी और हमने अशनलाईन की द coast झाल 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 झाल